Hello everyone, this is class 2 subject EVS chapter number 4 हम पढ़ रहे थे animal help us animals helps us हमने अभी तक पढ़ लिया था कि पेट एनिमल फार्म एनिमल और वाइल्ड एनिमल इन तीनों के बारे में हमने पढ़ लिया था कि पेट एनिमल कौन से होते हैं फार्म एनिमल कौन से होते हैं वाइल्ड एनिमल कौन से होते हैं है ना? और फिर हमने पढ़ा था कि animals gives us food animal से हमको फ़ूड कैसे मिलता है, खाने की चीज़ें कौन कौन सी मिलती है? तो मैंने आपको फोर थिंग्स बताई थी milk egg flesh and honey ये हमको खाने का एनिमल्स से मिलता है। अब हम देख रहे हैं other things we get from animals और हमको दूसरी क्या क्या चीज़ें एनिमल्स से मिलती है। सबसे first we get wool wool means क्या होता है? ऊन। ऊन हमको किससे मिलता है? शीप से। किससे मिलता है? शीप से। और हम ऊन से क्या बनाते हैं? We make sweaters blanket from wools हम ब्लैंकेट्स और स्वेटर बनाते हैं वूल से। We get silk next क्या है? We get silk silk हमको किससे मिलता है? सिल्क वॉर्म से। किससे मिलता है? सिल्क वॉर्म एक कीड़ा होता है जिससे हमें सिल्क मिलता है। We use silk thread to make silk cloth silk का धागा होता है, उससे हम क्या बनाते हैं? सिल्क के कपड़े, सिल्क की साड़ी बनती है। सिल्क की क्या बनती है? साड़ी बनती है। We get leather we get third thing क्या मिलता है हमको? Leather leather from the skin of dead animals जो जानवर मर जाते हैं, उन एनिमल्स की जो स्किन होती है, उससे हमें लेदर मिलता है such as goats camels snake crocodiles है ना? बकरियाँ हैं, ऊँट है, सांप है और मगरमच्छ है, उनकी स्किन से हमें लेदर मिलता है। We use leather to make shoes leather क्या क्या बनाने में काम आते हैं? Shoes purse bag and belt इसलिए कई बार यूँ भी बोलते हैं कि लेदर की जो भी आपके पास चीज़ें होती है तो हम उसे लेके मंदिर में नहीं जाते हैं, है ना? लेदर के शूज़ बनते हैं। शूज़ तो हम वैसे ही मंदिर जाते हैं तो बाहर रखते थे, पर कभी हमारे पास पर्स होता है, जेंट्स बेल्ट पहनते हैं तो बेल्ट और पर्स ये चीज़ हम बैग्स वगैरह बाहर रख के जाते हैं, क्योंकि वो मंदिर के अंदर अलाउड नहीं होता है है ना?
देखिए, अब ये है पिक्चर किसका है? शीप का है। शीप से हमें क्या मिल रहा है? वूल। और वूल से क्या बनता है? स्वेटर। क्या बनता है? स्वेटर। ये है सिल्क वॉर्म। क्या है? सिल्क वॉर्म। और सिल्क वॉर्म से क्या बनी? सिल्क साड़ी। सिल्क से, सिल्क वॉर्म से हमें क्या मिलता है? सिल्क मिलता है। और सिल्क वॉर्म, सिल्क से बनती है साड़ी। समझ में आया? चलिए आ जाइए page number 152। Page number 152। Camels and donkey pull carts and carry loads for us, है ना। मैंने बताया था आपको कैमल लोगों को इधर से उधर ले जाने के लिए काम आता है, सामान ले जाता है ऊँट। और आपने अभी देखा होगा हमारा गणपति का सीज़न चल रहा है, तो गणपति की जो मूर्तियाँ होती है वो भी हम कैमल के ऊपर लोड करके ले जाते हैं, है ना। और डोंकी तो आप सब ने देखा है, उसके ऊपर बहुत सारा सामान डाल के ले जाते हैं, कचरा भी वो ले जाते हुए देखा होगा आपने। Animal help us in our own work. अब एनिमल हमारे खुद के काम कैसे आते हैं, हमारा खुद का काम हो तो एनिमल कैसे काम आते हैं, देखिए। चलिए, animal such as oxen and buffaloes plough the land, खेती करने के लिए काम आते हैं ऑक्सन एंड बफेलोस। देखा होगा आपने, हल चलाते हैं खेत के अंदर, तो खेती करना हमारा काम है, तो हम एनिमल्स का यूज करते हैं उसमें, है ना। Animals such as bullocks, horses and camels pull cart, सामान खींचने के लिए भी काम आते हैं। Next, animals such as donkeys and elephants carry loads. Donkeys और एलिफेंट्स भी भारी भारी सामान ले जाने के लिए काम आते हैं। Next, caring for pet animals. अब पेट एनिमल्स की केयर कैसे करनी है आपको, है ना। केयर नहीं करोगे, अगर आपने पालतू जानवर ला के रख दिया घर पे, डॉग ले आए, कैट ले आए, रैबिट ले आए, और उनको सही से खाना पीना नहीं खिलाया, उनकी देखभाल नहीं करी, तो क्या वो जिंदा रहेंगे? नहीं, है ना। We must not hurt animals. सबसे पहली बात, हमें एनिमल्स को हर्ट नहीं करना है, चोट नहीं पहुंचानी है, मारना नहीं है उनको। We should take good care of our pet animals. We must give our pet animals a bath regularly. हमें उन्हें घर लाए हैं तो डेली रेगुलर नहलाना ज़रूरी है, ठीक है। नहीं नहलाएंगे तो उनके अंदर शरीर में कीड़े पड़ जाते हैं कई बार, है ना, छोटे-छोटे बैक्टीरियाज आ जाते हैं।
Keep our pet animals and their homes clean. Pet animal को क्लीन रखना है और अपने घर को भी क्लीन रखना है। अगर पेट एनिमल ने कहीं पॉटी कर दी, कुछ भी कर दिया, तो हमें उसे तुरंत साफ कर देना है। नॉट टीज देम, उसे चिढ़ाना नहीं है, है ना। Take our pet animals to a doctor when they fall sick. जैसे ही वो बीमार हो जाता है तो हमें एनिमल्स के डॉक्टर अलग होते हैं, उनके पास में एनिमल्स के डॉक्टर के पास उन्हें ले जाना है। Give our pet animals enough food and clean water. हमें उन्हें खाना भी देना है और साफ पानी भी पिलाना है। जिस तरीके से हम रहते हैं, हम हमारे घर में छोटे बच्चे को पालते हैं, उसी तरह हमें एक एनिमल की भी देखभाल करनी है, केयर करनी है, ठीक है। A doctor who treats animal, a doctor who treats animal is called a vet. Doctor who treats animal is called a vet. The vet gives medicine to our pet animals. Veterinary doctor बोलते हैं जिसे, वो होते हैं एनिमल्स के डॉक्टर। Let us revise. अब हमने चैप्टर में क्या-क्या पढ़ लिया है, फिर से हम एक बार छोटा सा रिकॉल कर लेते हैं। Farm animal and pet animals together are called domestic animals. हमने पढ़ा था फार्म एनिमल और पेट एनिमल को एनिमल्स को क्या बोलते हैं? Domestic animals. Some animals gives us, कुछ एनिमल्स हमको मिल्क देते हैं, एग देते हैं, और many people eat the flesh of some animals. कुछ लोग फ्लैश भी खाते हैं एनिमल्स का। We get wool from sheep and silk thread from silk worm. ऊन किससे मिलता है? शीप से मिलता है। सिल्क किससे मिलता है? सिल्क वॉर्म से मिलता है। We use the skin of some dead animals to make, हम डेड एनिमल्स मरे हुए जानवर की स्किन का कहाँ यूज़ करते हैं? जूते बनाने में, बैग बनाने में, बेल्ट बनाने में, पर्स बनाने में, इन सब, जैकेट बन, जैकेट भी बनता है ना, leather jacket. Some animals pull carts and carry loads for us. कुछ एनिमल्स सामान इधर से उधर ले जाने के लिए भी काम आते हैं। We should be kind to animals. हमें एनिमल्स के साथ में अच्छे से रहना है। चलिए आ जाइए page number 153, book activity, question number A, write true और false. Farm animals and pet animals together are called domestic animals.
ट्रू, है ना? डोमेस्टिक एनिमल बोलते हैं ना उनको। We get silk thread from sheep. Silk thread हमको शीप से मिलता है। नो, किससे मिलता है? सिल्क वॉर्म से। Shoes and bags are made from the skin of dead animals. Shoes और बैग डेड एनिमल्स, मरे हुए जानवर की स्किन से बनता है। यस, लेदर से बनता है ना। Elephants are used by farmers to plough fields. No, खेती करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? ऑक्सन एंड बफेलोस, राइट? हम एलिफेंट का यूज तो to carry loads, load use करने के लिए, लोड ले जाने के लिए, है ना, उठाने के लिए, भारी भरकम चीज़ें उठाने के लिए हम एलिफेंट का यूज़ करते हैं, खेती करने के लिए नहीं यूज़ करते हैं। तो यहाँ क्या आएगा? False. We should take good care of our pet animal. हमें हमारे पेट एनिमल्स की केयर करनी चाहिए। True. Choose words from the box, fill in the blanks. Cow and hens are dash animals. Cow और हैन कौन से एनिमल्स हैं? पेट एनिमल्स। कौन से एनिमल्स हैं? Pet animals. Next, a dog is a dash animal. Sorry, cow and hens are farm animal. Cow and hens are farm animal. Dog is a pet animal. Dog पालतू जानवर है, है ना। काउ और हैंस, काउ से मिल्क मिलता है और हैंस से हमें एग मिलता है, इसलिए ये वो फार्म एनिमल है। ठीक है, फर्न में आएगा फार्म, सेकंड में आएगा pet animal. Third, ice cream is made from. Ice cream किससे बनती है? मिल्क से। किससे बनती है? मिल्क से। और मिल्क किससे मिलता है? काउ से। Fourth, we get honey from. Honey किससे मिलता है हमें? हनी बी से। किससे मिलता है? हनी बी से। H O N E Y, honey, B double E S, bees, honey bees. We get dash from silk worm. Silk worm से हमें क्या मिलता है? लास्ट बचा सिल्क। क्या मिलता है? सिल्क। ठीक है, तो हमारी बुक एक्टिविटी कंप्लीट हो गई है। क्वेश्चन आंसर्स आपको मैं पीडीएफ सेंड करूंगी।
है ना क्वेश्चन आंसर्स। अब देखिए question number D, here is a picture story for you, enjoy reading it. Picture story दी है, जहाँ पर पिक्चर्स दिए हैं वहाँ पर उन एनिमल का नाम बोलते हुए आपको स्टोरी कंप्लीट करनी है। टुडे इज संडे, आज क्या है? संडे है। Shankar and Gauri have gone to the dash. देखिए टुडे इज संडे, ये कौन है? शंकर, और ये कौन है? गौरी। शंकर और Gauri have gone to the, ये किसका पिक्चर दिख रहा है? जू। किसका पिक्चर है? जू। जू गए हैं with mummy and papa. Mummy papa के साथ कहाँ गए हैं? जू। अब जू में कौन कौन से एनिमल्स देखने मिलते हैं हमको? बहुत सारे एनिमल्स देखने मिलते हैं ना। Who look who's there says, ये कौन है? गौरी। गौरी बोल रही है देखो वहां पर कौन है? द, ये कौन है? Lion. The lion roars. Lion कैसे दहाड़ता है ना, तो द लॉयन रोर्स। फिर Shankar, Shankar says let see the birds. देखो वहां पर बर्ड्स। दे सी द, सबसे पहले उन्होंने क्या देखा? पैरोट, पैराकिट, पैरोट को पैराकिट भी बोलते हैं। Next the peacock, P E A C O C K, peacock and the, ये किसका पिक्चर है? Duck. Then Shankar and Gauri have a ride on the, ये कौन है? एलिफेंट। किस पे राइड करी उन दोनों ने? एलिफेंट पे। और बोले व्हाट फन, है ना, कितना मजा आया एलिफेंट की राइड करके। गौरी, गौरी इज हंग्री, अब गौरी को भूख लगी। दे सीट अंडर अ, किसके नीचे बैठ गए वो? ट्री। किसके नीचे बैठ गए? ट्री। ये कौन है? पापा। पापा ओपन्स द पिकनिक बास्केट, पेड़ के नीचे बैठ गए, फिर उन्होंने, उसके पापा ने पिकनिक बास्केट ओपन किया। सो मैनी फ्रूट्स, क्या है ये? Fruits. Many fruits to eat. Who are they going to meet now? They see the, उन्होंने किसको देखा?
क्या है? मंकी। किसका पिक्चर है ये? They see the monkey. फिर ये कौन है? राइनो। कौन है? Rhino. R H I N O C E R O S, rhinoceros. फिर उन्होंने देखा द हिप्पो. कौन है ये? The hippo. The zebra, है ना, द ज़ीब्रा. नेक्स्ट फिर क्या है ये? The giraffe and the deer are not there. They see the monkey, rhinoceros and hippopotamus. उन्होंने वहाँ पर मंकी, राइनोसर्स, हिप्पोपोटामस को देखा। The zebra, the giraffe and the deer are not there. उस जू के अंदर कौन कौन नहीं था? जिब्रा, जिराफ एंड डियर वहाँ नहीं थे। Never mind says mummy, we will come again. कोई बात नहीं बेटा, हम अगली बार फिर आएँगे। हो सकता है अगली बार फिर मिल जाए। तो आया मज़ा स्टोरी पढ़ने में। शंकर और गौरी कहाँ गए थे? जू में। उन्होंने जू की सैर करी और आपको बताया उन्होंने कौन-कौन से एनिमल्स, बर्ड्स वहाँ पर जू में देखे। चलिए अब मैं आपको छोटा सा होमवर्क देना चाहूँगी। Home task 1, paste the picture of 5 domestic animals and 5 wild animals. आपको क्या करना है बच्चों, अपनी नोटबुक में या स्क्रैप बुक के अंदर, आपको स्क्रैप बुक मिली है स्कूल से, तो उसके अंदर जिस तरीके से मैंने यहाँ पर आपको फोटोज़ बताई है कि डोमेस्टिक एनिमल कौन से हैं और वाइल्ड एनिमल कौन से हैं, मैं आपको आगे पढ़ा भी चुकी हूँ, आप सबने पढ़ ही लिया होगा। तो आपको कोई भी 5 डोमेस्टिक एनिमल और 5 वाइल्ड एनिमल्स के पिक्चर आपकी स्क्रैप बुक में पेस्ट करना है, ठीक है। इसी तरह हेडिंग डालनी है आपको, डोमेस्टिक एनिमल, वाइल्ड एनिमल, और फिर कोई भी 5 पिक्चर जो आपको इजीली कोई भी पुरानी बुक में से, न्यूज़पेपर में से, मैगजीन में से, कहीं से भी काट के आपको अपनी नोटबुक में या स्क्रैप बुक में पेस्ट करना है, ओके। और वाइल्ड एनिमल में भी सेम, लॉयन है, टाइगर है, एलिफेंट है, इन पिक-, ये म-, ये पिक्चर्स तो आपको इजीली कहीं पर भी आपकी ओल्ड बुक्स के अंदर भी मिल जाएँगे। अगला टास्क है अपना Home task two, how domestic animals helps us. अब डोमेस्टिक एनिमल हमारी कैसे मदद करते हैं ये भी हमने इस चैप्टर के अंदर पढ़ा। कैसे करते हैं, जैसे मैंने बताया डॉग, तो यहाँ पर देखिए डॉग क्या कर रहा है, हमारे घर को, घर की रक्षा करता है, है ना, और पुलिस के काम भी आता है। इसी तरह आपको भी ऐसे क्वेश्चन लिखना है और जैसे डॉग का पिक्चर चिपकाया तो उसके आगे आपको लिख देना है, मतलब ऐसे पिक्चर चिपकाना है, डॉग का पिक्चर चिपकाना है। फिर यहाँ देखिए होम का चिपकाया है पिक्चर, तो गार्ड्स जो आपको इजीली अवेलेबल हो, जैसे काऊ है तो काऊ से हमें क्या मिलता है, मिल्क, है ना। गॉट से हमें क्या मिलता है, मिल्क। मिल्क से क्या बनता है, बटर और चीज़, है ना। बहुत सारी चीज़ मिल्क प्रोडक्ट्स बनते हैं, कर्ड बनता है, आइसक्रीम बनता है। तो आप किसी का भी पिक्चर चिपका सकते हैं कि कैसे डोमेस्टिक एनिमल हमारी मदद करते हैं। जैसे यहाँ पर दिया है शीप, शीप से हमें क्या मिल रहा है, वूल, वूल मिल रहा है, है ना। और वूल से क्या बन रहा है, स्वेटर। हैन, तो हैन से हमें क्या मिलता है, एग भी मिलता है, और हैन हमको मॉर्निंग में उठाती भी है जल्दी, है ना। हॉर्स क्या काम आता है, राइडिंग के लिए काम आता है, फार्म एनिमल है वो। फिर ऑक्सन, ब्लॉक कार्ट्स, है ना, खेती के लिए काम आते हैं। तो आप कोई भी फोर पिक्चर चिपकाने हैं आपको, किसी भी फोर एनिमल्स के पिक्चर चिपकाने हैं, hen, dog, sheep, cow, pig, है ना। तो किसी भी फोर एनिमल्स के पिक्चर आपको चिपकाना है, प्लस उनके साथ में वो कैसे हमारी मदद करते हैं, कैसे हमारे काम आते हैं, वो भी आपको उनके जस्ट सामने या ऐसे आपको चार्ट बना के आपको करना है कंप्लीट। ठीक है, थैंक यू।